Hello guys, good morning. कैसे हो आप सब? आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल I will पर, जिसमें कि हम कर रहे थे साइंस एंड टेक के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन की सीरीज़, और इसमें हम फर्स्ट पार्ट में 50 क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम आ जाते हैं अपने सेकंड पार्ट पे, और सेकंड पार्ट में जितने भी हमारे साइंस एंड टेक में क्वेश्चंस आए हैं वो हम सारे कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, अगर आपको इसकी pdf चाहिए तो आप हमारे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे telegram channel का लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और भी हमारी बहुत सारी सीरीज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल पर जाके विज़िट कर सकते हैं और वहाँ से आप देख सकते हैं। हमारे हर एक लेक्चर में आपको 50 क्वेश्चन से कम किसी भी लेक्चर में नहीं मिलेंगे। हाँ, कोई एक आधा लेक्चर होगा जिसमें क्वेश्चन ही नहीं होंगे तो हाँ वो मिल सकते हैं, लेकिन हाँ हम आ, कोशिश करते हैं कि कम से कम हम 50 क्वेश्चन तो करवाएँ, ताकि आपका एक मिनट भी वेस्ट ना हो, क्योंकि हम टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते। पेपर बहुत पास में और बिना बात की फालतू की चीज़ें करवाने का कोई फ़ायदा नहीं है। ठीक है, तो चलिए हम शुरू करते हैं अपना पहला क्वेश्चन आज का। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, consider the following statements. Consider the following statement. First है, the distance covered by an object in a specified direction in unit time interval is called velocity. क्या है, जो डिस्टेंस कवर्ड है किसी भी ऑब्जेक्ट के द्वारा किसी स्पेसिफाइड डायरेक्शन में यूनिट टाइम इंटरवल में, उसको बोलते हैं स्पीड, उसको बोलते हैं वेलोसिटी, सॉरी उसको बोलते हैं वेलोसिटी। और सेकंड है एक्सेलरेशन जो है वो क्या होता है, change in velocity upon time. तो आपने पढ़ा होगा वेलोसिटी क्या होती है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, और एक्सेलरेशन क्या होता है, change in velocity upon time. ठीक है, तो ये दोनों ही स्टेटमेंट क्या है, सही हैं, ये दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं। और जो वेलोसिटी है वो क्या होती है, एक वेक्टर क्वांटिटी होती है, इसलिए उसमें डायरेक्शन देना बहुत जरूरी है। अगर यहाँ पे डायरेक्शन का नाम नहीं देता तो वो क्या हो जाता, स्पीड हो जाती। अगर यहाँ डायरेक्शन नहीं देता तो वो क्या हो जाती, स्पीड हो जाती। और एक्सेलरेशन, तो ये वेलोसिटी होती है, ये एक्सेलरेशन होता है, दोनों स्टेटमेंट सही है, तो आंसर आ गया इसका सी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 52 पे। The rocket's action is to push down on ground with the force of its powerful engine and the reaction is that the ground pushes the rocket upward with equal force. This is an example of which of the following. जब भी रॉकेट आप छोड़ते हो तो क्या होता है, जितना पहले रॉकेट अपने फ्यूल से ग्राउंड पे फोर्स लगाता है तो उतनी ही फोर्स जो है वो ग्राउंड भी रॉकेट पे लगाता है, एक मतलब इक्वल एंड अपोजिट जो होती है। तो ये कहाँ पे बताया गया, तो याद रखना ये कहाँ पे बताया गया, न्यूटन्स लॉ। न्यूटन का कौन सा कौन सा लॉ है, थर्ड लॉ। न्यूटन का थर्ड लॉ क्या है, law of equal and opposite reaction. क्या है, law of equal and opposite reaction. ठीक है, जिसमें दोनों ऑब्जेक्ट आपस में इक्वल एंड अपोजिट फोर्स लगाती हैं। तो क्वेश्चन नंबर 52 का हो गया आंसर सेकंड। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 53 पे। कोमा क्या है, एस्ट्रोनॉमी में कोमा, देखो अगर मेडिकल साइंस में बोले कोमा, कोमा मतलब कोमा में चलाना जाना आदमी, उसके मतलब सेंसेस पे कंट्रोल ना रहना, ठीक है, उसको बोलते हैं, और वो पूरा मतलब ब्रेन डेड ही हो जाता है, ठीक है। तो कोमा अगर एस्ट्रोनॉमी की बात करें, एस्ट्रोनॉमी में कोमा क्या होता है, एस्ट्रोनॉमी में कोमा होता है bright half of material on comet. Comet पे जो जो ब्राइट हाफ मटेरियल होता है उसको बोलते हैं क्या, कोमा। एक निबुलस लाइक एनवलप होता है न्यूक्ली-, कोमेट के न्यूक्लियस के अराउंड, ठीक है। जब भी कोमेट सन के, अ, पास जाता है ना तो तब ये बनता है, तब हमें ये दिखता है, तो इसी को बोलते हैं। और मेनली ये जो कोमा होता है ये किससे बना होता है, अ, मेनली कोमा किससे बना होता है, आइस, आइस से बना होता है और को-, अ, कोमेट की डस्ट से बना होता है, आइस और कोमेट की डस्ट से बना होता है, ठीक है। और एक और चीज़ याद रखना, अभी रिसेंटली एक कोमेट हमें दिखा था नियोवाइज। कौन सा कोमेट दिखा था हमें, एक नियोवाइज नाम का एक कोमेट दिखा था। ये नि-, इसका नाम नियोवाइज क्यों पड़ा, इसका नाम नियोवाइज इसलिए पड़ा क्योंकि एक नियोवाइज प्रोजेक्ट चल रहा है नासा का, वो, अ, नियर अर्थ ऑब्जेक्ट्स को स्टडी करते हैं, अ, और एस्टेरॉइड्स को स्टडी करते हैं, कोमेट्स को स्टडी करते हैं। नियोवाइज क्या है, एक नासा का मिशन है, तो उसी के नाम पे, उसी ने इसको फाइंड किया था, तो उसी के नाम पे इस कोमेट का भी नाम रख दिया गया। वैसे इसको, अ, किस, वैसे सी ट्वेंटी ट्वेंटी, अ, एफ थ्री ये इसका वैसे नाम है, लेकिन इसका दूसरा नाम क्या गया है, नियोवाइज भी दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे वो देखा गया था थर्ड जुलाई को ये दिखा, जब ये स-, सन के क्लोजेस्ट था तो इसकी प्रोक्सिमिटी में, इसकी आउटर लेयर पे कुछ एक ब्राइट कलर की लेयर लिखी दिखी हाफ उस पे, तो उसी को कोमा बोला गया, ठीक है, उसी को कोमा बोला गया। तो ये है कोमा। एस्ट्रोनॉमी में कोमा किसको बोला जाता है, bright half of material on comet. आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 54 पे, which region of Mark Mars has densely packed river deposit indicating this planet has had water 3.5 billion year ago. Uh, Mars का कौन सा रीजन है जो कि डेंसली पैक्ड है, मतलब वहाँ पे डिपॉजिट मिले हैं, ऐसे डिपॉजिट मिले हैं जो केवल और केवल अगर वहाँ पे रिवर होती तो ही मिलते, ठीक है। तो ऐसा कौन सा रीजन है, याद रखना, वो रीजन है एयोलिस डोरसा। 2017 का क्वेश्चन है ये, 2017 PRELIMS का। देखो कैसे कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं, हम मार्स पे इतने सारे मिशन ले जा रहे हैं, हम याद करते हैं कि कौन सा मिशन जा रहा है, अ, कौन सी कंट्री से जा रहा है, लेकिन क्वेश्चन क्या आ रहा है कि वहाँ पे, अ, क-, कौन सा क्रेटर है, क्या है, ये सब ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं, समझ रहे हो। तो देखो ये सारे जो और रीज़न दे रखे हैं ये सारे भी क्या हैं, इसी पे है। देखिए हेलास रीजन, ये प्लेन रीजन है मा-, मार्स पे, जो प्लेन रीजन है ना वो है ये, यहाँ पे प्लेन रीजन है, मार्स का प्लेन रीजन है ये। और अगर मैं बताऊँ, अ, क्या बताऊँ और देखो, हाँ एक और चीज़ है कि ये जो थारसिस है ना, थारसिस एक रीजन है जहाँ पे ये प्लेट्यू रीजन है। थारसिस क्या है, एक प्लेट्यू रीजन है, यहाँ पे मेनली वोल्केनो पाए जाते हैं। यहाँ पे क्या पाए जाते हैं, मेनली वोल्केनोज पाए जाते हैं। और, अ, सबसे टॉलेस्ट वोल्केनो हमारे सोलर सिस्टम का वो है ओलंपस मोनस। ओलंपस मोनस ये कहाँ पे है, मार्स पे ही है। ये क्या है, टॉलेस्ट वोल्केनो है। क्या है, टॉलेस्ट वोल्केनो है। और ये कौन से रीजन में पाया जाता है, थारसिस रीजन में पाया जाता है, ठीक है। और मार्स, अगर मार्स की बात करें, मार्स के, अ, टू मून्स की बात करें, मार्स के टू मून्स के नाम आते हैं क्या क्या, एक होता है फोबोस, एक है फोबोस और एक का नाम है डीमोस। एक का नाम है फोबोस, एक का नाम है डीमोस, ये आते हैं। और बहुत सारे, अ, मार्स पे मिशंस भी चल रहे हैं, मतलब बहुत सारे कंट्रीज़ के मिशन भी चल रहे हैं मार्स पे। कौन कौन से कंट्रीज़ के मिशन चल रहे हैं मार्स पे, देखो अगर मैं बताऊँ, अ, देखो ओ, अ, क्या बोलते हैं उसको, अपॉर्चुनिटी रोवर, अपॉर्चुनिटी रोवर, और एक है परसीवरेंस, परसीवरेंस रोवर, और, उम, Perseverance rover, Opportunity rover, अ, क्यूरियोसिटी, क्यूरियोसिटी, इनसाइट, उसके बाद है मेवन, ओडिसी, उसके बाद है विकिंग टू, उसके बाद है विकिंग टू, ठीक है, उसके बाद है विकिंग टू। और ये सारे क्या हैं, ये सारे ही सारे नासा ने भेजे हुए हैं। कहाँ पे? मार्स पे। कहाँ पे भेजे हुए हैं? नासा ने भेजे हुए हैं। कहाँ पे भेजे हुए हैं? मार्स पे भेजे हुए हैं। ये सारे मिशन किसके? नासा के हैं। इंडिया का कोई मिशन है? यस, इंडिया का एक मिशन है मंगलयान। कौन सा है? मंगलयान, जो कि जाएगा फ्यूचर में कभी, ठीक है। ये इसरो का मिशन है। कोई यूरोपियन स्पेस एजेंसी का मिशन है? यस, मार्स एक्सप्रेस मिशन। कौन सा है? मार्स एक्सप्रेस मिशन। ये किसका है? मार्स एक्सप्रेस मिशन, ये है यूरोपियन स्पेस एजेंसी का, यूरोपियन स्पेस एजेंसी का है ये, ठीक है। और सारे आपने देख लिए। एक और चीज़ याद रखना, जो हमारा ये परसिवरेंस रोवर है ना, ये भी बहुत ज़्यादा फेमस है। ये एक क्रेटर पे उतर रहा है मार्स के, उसको बोलते हैं जी, जी जीरो, जी जीरो क्रेटर। क्या नाम है? जी जीरो क्रेटर पे उतर रहा है ये, ठीक है। और यो आ, आ, अभी आपने पढ़ लिया एओलिस डोरसा क्या है, ये ऐसी सरफेस है जहाँ पे रिवर के डिपॉजिट्स मिले हैं। कहाँ पे मिले हैं? रिवर के डिपॉजिट मिले हैं। हम मार्स को इतना ज़्यादा क्यों स्टडी कर रहे हैं? क्योंकि मार्स जो है ना थोड़ा थोड़ा अर्थ जैसा ही है। क्यों? देखो मार्स अर्थ जैसा क्यों है? क्योंकि अगर हम इसके रोटेशन की बात करें, अगर हम इसके रोटेशन की बात करते हैं तो ये रोटेशन करता है ट्वेंटी फोर पॉइंट सिक्स आवर्स में, मतलब ठीक है ना। तो और ये अर्थ कितने में करती है? ट्वेंटी थ्री पॉइंट नाइन आवर्स में, ठीक है। तो अप्रोक्स अप्रोक्स हो गई। ये जो है ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस, मतलब ट्वेंटी फाइव डिग्री टिल्टेड है, ये ट्वेंटी फाइव डिग्री टिल्टेड है, तो अर्थ twenty three point four degree tilted है अपनी एक्सिस से, ठीक है। और याद रखना मार्शियन डेज को सोल्स भी कहा जाता है। मार्शियन डेज को क्या बोला जाता है? मार्शियन डेज को क्या बोला जाता है? सोल्स भी बोला जाता है, एस ओ एल एस। ये सारे सारे पॉइंट एक जगह पे लिखने हैं ना। मार्शियन डेज को सोल्स कहा जाता है। ये कितने कितने टाइम में रोटेशन करती है, दोनों इक्वल से हैं। ये सारे मिशंस किसके हैं? नासा के हैं। इसरो का मिशन बता दिया, यूरोपियन स्पेस एजेंसी का बता दिया, इन सारों के बारे में बता दिया। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव पे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव क्या, which Indian astrophysicist and Nobel laureate predicted rapidly rotating stars emit polarised light. देखो अगर आपको ये पता है ना कि इंडिया के किस किस साइंटिस्ट ने, पहली बात तो इंडिया के किस किस साइंटिस्ट को वो मिला है, नोबेल प्राइज़ मिला है, उसके बाद अगर आपको ये पता है कि किस चीज़ में मिला है तो आप इस क्वेश्चन को देखने की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये क्वेश्चन आप वैसे ही कर लोगे। तो आज ये करने की बजाय देखो इसका आंसर बताने से पहले मैं आपसे कुछ notes बनवा देती हूँ, बाई चांस अगर बाद में आता है कुछ तो आप देख लेना। सबसे पहले है कितनों को इंडिया में नोबेल प्राइज़ मिला है, ठीक है, किस किस को इंडिया में नोबेल प्राइज़ मिला है, ठीक है ना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, देख लेते हैं। सबसे पहले मिला था किसको? सबसे पहले था नाइनटीन थर्टीन में किसको मिला था? रविंद्रनाथ टैगोर को। किस किसको मिला था? रविंद्रनाथ टैगोर को मिला था। किस में मिला था? लिटरेचर में मिला था। किस में मिला था? लिटरेचर में मिला था, ठीक है। उसके बाद आता है नाइनटीन थर्टी का टाइम। नाइनटीन थर्टी में किसको मिला था? नाइनटीन थर्टी में सी वी रमन को मिला था। किसके, किसको मिला था? सी वी रमन को मिला था। किसके लिए मिला था? एक तो रमन इफेक्ट के लिए मिला था, आप सभी को पता है, एक तो रमन इफेक्ट के लिए मिला था, और किसके मिला था? और स्कैटरिंग ऑफ लाइट के लिए मिला था। उन्होंने उसको वो किया था, स्कैटरिंग ऑफ लाइट के लिए भी मिला था उसको, उसके बारे में उसने डिस्कस किया था, ठीक है। उसके बाद किसको मिला था? अभी देखो, अभी थोड़े से वो है, अभी फिर मिला था मदर टेरेसा, एक, एक मिला था नाइनटीन सेवेंटी नाइन में मिला था मदर टेरेसा को। किसको मिला था? मदर टेरेसा को मिला था, ठीक है। ये जो सी वी रमन है इनको किस में मिला हुआ है? फिजिक्स में मिला हुआ है, ये याद रखना, फिजिक्स में मिला हुआ है, ठीक है।
फिर 1979 में मदर टेरेसा को मिला था, ठीक है, ओनली वुमेन अमंग रेसिपिएंट्स थी ये, ठीक है। अब एक, एक मिला था नाइनटीन नाइनटीन एट में, किसको? 1998 में किसको मिला था? अमर्त्य सेन को, अमर्त्य सेन को मिला था। क-, किस में मिला था? इकोनॉमिक्स में मिला था। इकोनॉमिक्स में किसके लिए? वेलफेयर इकोनॉमिक्स के तौर पे मिला था, वेलफेयर इकोनॉमिस्ट के तौर पे इनको मिला था। उसके बाद कैलाश, अभी, अ, अभी जो है कैलाश सत्यार्थी को मिला है आसपास में ही, ठीक है, 2018-17 में कुछ मिला है। कैलाश सत्यार्थी, कैलाश सत्यार्थी इसको किस चीज़ में मिला है? चाइल्ड राइट्स में मिला है। इनको किस में मिला है? चाइल्ड राइट्स के लिए इन्होंने बहुत काम किया है, उसके लिए इनको मिला है। उसके बाद देखो ये सारे क्या हो गए, ये हमारे जो इंडिया में ही रहे हैं उन्हीं उनके हो गए। अब कुछ ऐसे हैं जो इंडियन ओरिजिन है लेकिन ब-, बाहर रहते थे, ठीक है, उनको किन किन को मिला है? इंडियन ओरिजिन वालों को किन किन को मिला है? इंडियन ओरिजिन वालों में देखो सबसे पहले 1968 में हरगोविंद खुराना, हरगोविंद खुराना, ठीक है, हरगोविंद खुराना को मिला हुआ है। किसमें? मेडिसिन में मिला हुआ है इनको। मेडिसिन में भी क्या इन्होंने क्या बताया था? एक तो जेनेटिक कोड के बारे में बताया था और फंक्शन ऑफ प्रोटीन के बारे में बताया था। किसके बारे में बताया था? एक तो जेनेटिक कोड्स के बारे में बताया था और एक फंक्शन ऑफ प्रोटीन के बारे में बताया था, फंक्शन ऑफ प्रोटीन के बारे में बताया था। तो ये 1968 में हो गया। फिर आया था 1983, 1983 में, अ, फिजिक्स में मिला था किसको? सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को फिजिक्स में मिला था, एस्ट्रोफिजिक्स में। किसके लिए? Structure and evolution of stars के लिए, structure and evolution of stars के लिए, structure and evolution of stars के लिए इनको मिला था। वेरी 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 इंपॉर्टेंट, इनके टॉपिक याद करना किसको किसके लिए मिला हुआ है, ठीक है। अब फिर आता था, तो आते हैं 2009 में। 2009 में कौन है? वेंकी रामाकृष्णा, वेंकी, वेंकी रामाकृष्णा, वेंकी रामाकृष्णा आते हैं। इनको किस में मिला हुआ है? केमिस्ट्री में मिला हुआ है। केमिस्ट्री में भी किसके लिए मिला हुआ है? राइबोसोम के स्ट्रक्चर के लिए, राइबोसोम के स्ट्रक्चर के लिए एंड मैक्रोमोलिक्यूलर क्रिस्टलोग्राफी के लिए। किसके लिए? मैक्रोमोलिक्यूलर क्रिस्टलोग्राफी के लिए। फिर मिला 2019 में किसको? अभिजीत बनर्जी, अभी, ठीक है, अभिजीत बनर्जी को मिला है। अभिजीत बनर्जी को किसमें मिला है? इकोनॉमिक्स में, आप सभी को पता है। वो भी किसके लिए? ऑप्श-, ये वो experimental approach to alleviate poverty, poverty के लिए, ठीक है, इनकी एक्सपेरिमेंटल अप्रोच के लिए मिला है उनको। ये चार साइंटिस्ट थे जो इंडियन ओरिजिन थे। एक और चीज़ याद रखना, कुछ ऐसे ब्रिटिश, अ, रेजिडेंट थे, वैसे तो ब्-, ब्रिटिश थे लेकिन वो इंडियन, अ, ब्रिटिश इंडिया के थे, मतलब ब्रिटिश इंडिया में रहते थे, वैसे ब्रिटेन, ब्रिटिश से थे, उनको भी उस टाइम पे मिला था। जैसे कि 1902 में रडियार्ड किपलिंग को, रडियार्ड, सॉरी रोनाल्ड रोस को, सॉरी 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 क्या बोल रही हूँ मैं, सबसे पहले मिला था 1902 में रोनाल्ड रोस को, ठीक है, रोनाल्ड रोस को किस में मिला था? मेडिसिन में मिला था। कौन सी मेडिसिन के लिए? मलेरिया की मेडिसिन के लिए। किसके लिए मेडिसिन के लिए? मलेरिया की मेडिसिन के लिए। फिर 1907 में लिटरेचर में मिला था किसको?
रुडियार्ड किपलिंग को बहुत सारे बच्चों के लिए पोएम्स वगैरह बता बनाते थे, रुडियार्ड किपलिंग को मिला था। ये क्या थे? ब्रिटिश इंडियन थे, ब्रिटिश इंडियन, ठीक है। उसके बाद 1989 में मिला, किसको मिला? दलाई लामा को मिला, दलाई लामा को मिला। दलाई लामा को किसमें मिला? पीस में मिला। पीस में इनको क्यों मिला? क्योंकि इन्होंने कंसिस्टेंट नॉन वायलेंट रेजिस्टेंस किया है लिबर्टी के लिए, ठीक है। कंसिस्टेंट नॉन वायलेंट रेजिस्टेंस किया है किसके लिए? लिबर्टी के लिए। तो ये जितने भी हैं ये सारे क्या हैं? इंडियन, uh, सारे इंडियंस में माने जाते हैं जिनको नोबेल प्राइज़ मिला है। तो अभी तक फिजिक्स में दो को ही मिला है, एक तो फिजिक्स में मिला है सी वी रमन को, Raman effect of scattering of light के लिए। दूसरे हमारे फिजिक्स में मिला है किसको? सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को, structure and evolution of stars के लिए। अभी देखो, अभी देखो इस क्वेश्चन में क्या बोल रखा है। क्वेश्चन में क्या है? Which Indian astrophysicist and Nobel laureate predicted rapidly rotating stars emit polarised light. किसने बोला था कि रोटेटिंग स्टार जो हैं पोलराइज्ड लाइट को लिमिट करते हैं? स्ट्रक्चर अभी बताया कि, अभी बताया कि structure and evolution of stars के बारे में किसने बताया है? सुब्रमण्यम चंद्रशेखर ने। तो इसका आंसर क्या हो गया? ए, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर। सी वी रमन ये क्योंकि इन्होंने रमन बताया था और स्कैटरिंग ऑफ लाइट बताया था, ठीक है। स्टार्स के बारे में भी बताया, स्टार्स के बारे में किसने बताया? सुब्रमण्यम चंद्रशेखर ने। और एक कहाँ से आप समझ सकते हो, इंडियन एस्ट्रोफिजिस्ट थे इंडियन, इनको नोबल और नोबल लिटरेट, मतलब नोबल लिटरेट आप सारे याद कर लो किसको किस चीज़ में मिला हुआ है। उसके बाद रामानुजन इनको मिला ही नहीं, और अमर्त्य सेन इनको किस में मिला है? इकोनॉमिक्स में मिला है। इनको किस में मिला? इकोनॉमिक्स में। इकोनॉमिक्स में भी ये जो है अमर्त्य सेन किस में मिला है? इकोनॉमिक्स में भी, वेलफेयर इकोनॉमिक्स के लिए। किसके लिए मिला है? वेलफेयर इकोनॉमिक्स के लिए। Very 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 important question है, याद कर लेना इसको, ठीक है। तो ये आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, ठीक है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 56 पे। क्वेश्चन नंबर 56 क्या बोलता है? Which planet was downgraded to dwarf planet. किस प्लेनेट को डाउनग्रेड कर दिया गया था ड्वार्फ प्लेनेट में? तो आप सभी को पता है पहले हम 9 प्लेनेट पढ़ते थे, अब 8 प्लेनेट पढ़ते हैं। तो जो प्लूटो है उसको किस में डाउनग्रेड कर दिया गया है? ड्वार्फ प्लेनेट में। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 57 पे। Which phenomena has Venusian winds rotating 60 time faster than the planet below on the dark side. इसमें बोला है कि वीनस पे जो विंड्स हैं वो 60 टाइम फास्ट मूव करती हैं जितना प्लेनेट मूव करता है उससे भी। तो उस रोटेशन को क्या, उस फिनोमिना को क्या बोलते हैं? तो उस फिनोमिना को बोलते हैं सुपर रोटेशन। उस फिनोमिना को क्या बोलते हैं? Super rotation. एक चीज़ याद रखना हमेशा जो, मतलब अभी ये नोटिस किया गया है कि जो वीनस है ना, सन की साइड जो उसका फेस होता है वहाँ अलग, वहाँ का एटमॉस्फेयर अलग से बिहेव करता है, और जो डार्क साइड में होता है वहाँ के मतलब अलग सा ही वहाँ पे क्लाउड्स बनते हैं, अलग ही अनएक्सपेक्टेड बिहेवियर शो करता है, ठीक है ना। ये चीज़ है वहाँ पे। और बहुत सारे देखो अभी वीनस की बात चल रही है तो वीनस पे तो बहुत सारे मिशन चल रहे हैं, ठीक है। वीनस पे क्या है, बहुत सारे मिशन चल रहे हैं, ठीक है। वीनस पे क्या है, बहुत सारे मिशन चल रहे हैं। जैसे कि सबसे पहले देखो वीनस पे कौन कौन से मिशन चल रहे हैं, वीनस पे कौन कौन से मिशन चल रहे हैं। वीनस पे चल रहे हैं सबसे पहले इनविजन मिशन, इनविजन मिशन सबसे पहले तो आता है इनविजन मिशन। ये किसका है? यूरोपियन स्पेस एजेंसी और नासा का है। किसका? यूरोपियन स्पेस एजेंसी और नासा का है। उसके बाद आता है वीनस एक्सप्रेस, उसके बाद आता है वीनस एक्सप्रेस, ये मिशन भी चल रहा है। ये किसका है? यूरोपियन स्पेस एजेंसी का है। उसके बाद हमारे और भी बहुत सारे मिशन आते हैं, जैसे कि आता है वेरिटास, वेरिटास। उसके बाद आता है डाविंसी, उसके बाद आते हैं हमारे मेरिनर सीरीज़, मेरिनर सीरीज़। उसके बाद आते हैं हमारे पोइनर वीनस। उसके बाद आते हैं हमारे मेगालन, ठीक है। ये सारे कौन, ये सारे किसके मिशन हैं? ये सारे किसके मिशन है? नासा के। ये सारे किसके मिशन है? नासा के। ये भी हैं नासा के। क्या और, और भी बहुत सारे वीनस पे मिशन है, जैसे कि Venera, Venera and Vegas, Venera and Vegas, ये किसके हैं? रशिया के। ये वीनस पे हैं, ये हैं रशिया के। क्या जापान का कोई मिशन है? यस, जापान का है एक, अकात्सुकी, ये पहले भी करा चुके हैं। अकात्सुकी किसका मिशन है? जापान का मिशन है। कहाँ का मिशन है? जापान का मिशन है। क्या इंडिया कोई मिशन है? यस, शुक्रयान, शुक्रयान भेजेंगे हम फ्यूचर में, लेकिन ये है इसरो का, ठीक है। एक चीज़ याद रखना, अभी वीनस न्यूज़ में था, क्यों? क्योंकि 2020 में फोस्फिन की प्रेजेंस मिली है। कहाँ पे? फोस्फिन की प्रेजेंस मिली है वीनस के एटमॉस्फेयर में। तो फोस्फिन तो केवल और केवल बायोलॉजिकल उसके थ्रू ही प्रोड्यूस हो सकती है, तो इसीलिए ऐसा सोचा जा रहा है कि शायद वहाँ पे लाइफ पाई जा सकती है, ठीक है। तो ये सारे हैं वीनस के मिशंस, ठीक है। ये सारे वीनस के मिशन आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो हमारा वीनस के बारे में हर चीज़ खत्म हो जाती है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 58 पे। क्वेश्चन नंबर 58 हमारा क्या बोलता है? What do you understand by term Aitken basin? Aitken basin term से आप क्या समझते हो? एटकिन बेसिन टर्म से आप क्या समझते हो? तो एटकिन बेसिन का मतलब होता है ये एक इम्पैक्ट क्रिएटर है। कहाँ पे? मून की फार साइड में। मून की फार साइड में क्या है? ये एक इम्पैक्ट क्रिएटर है। तो एक चीज़ याद रखो, देखो कैसे कैसे क्वेश्चंस आ रहे हैं। क्वेश्चंस वो चीज़ नहीं आ रहे हैं जो न्यूज़पेपर में आ रही हैं, मतलब ये क्वेश्चंस थोड़े अलग हैं, ठीक है। ये कॉमन सेंस के हैं कि मान लो कोई मिशन जा रहा है तो वहाँ किस क्रेटर पे जा रहा है, ठीक है, और ये क्रेटर कौन सी साइड पे है, और कौन सा मतलब वो प्लेनेट कैसी चीज़ें, मतलब उसका एटमोसफेयर कैसा है, वहाँ पे कौन सी गैसेज मिल रही हैं, वहाँ पे मतलब क्या है, ऐसी ऐसी चीज़ें ज़्यादा आ रही हैं। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 59 पे। Consider the following statements. The Earth's magnetic field has reversed every few hundred thousand years. देखो ये क्वेश्चन मैं पहले भी करा चुकी हूँ, ठीक है, तो अभी मैं इसको एक्सप्लेन नहीं करूँगी। तो हाँ, अर्थ का जो मैग्नेटिक फील्ड है वो रिवर्स हो गया फ्यू थाउजेंड ईयर्स में, मतलब वो होता रहता है, ठीक है, वो होता रहता है, मतलब बदलता रहता है। ये फर्स्ट स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सेकंड है when earth was created more than 4000 million years ago there was 54% oxygen. याद रखना वहाँ पे फ्री ऑक्सीजन तो थी ही नहीं, ठीक है, और कार्बन डाइऑक्साइड तो थी, तो ये सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाती है। थर्ड है when living organism originated they modified the earlier atmosphere of earth. जब ओरिजिनेट हुए तो उन्होंने जो अर्लियर एटमॉस्फेयर था उसको चेंज कर दिया, तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर हो जाता है हमारा सी, इसका आंसर हो जाता है हमारा सी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 60 पे। क्वेश्चन नंबर 60 क्या बोलता है? Event horizon is related to. Event horizon किससे रिलेटेड है? कल ही बताया था किससे रिलेटेड है, ब्लैक होल से रिलेटेड है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 61 में। ब्लैक होल के बारे में कौन सी स्टेटमेंट सही है? फर्स्ट है it is a region in space where the pulling force of gravity is so strong that light is not able to escape. ये एक ऐसा रीजन होता है जहाँ से लाइट एस्केप नहीं कर सकती, बिल्कुल सही। सेकंड है it can result from dying stars. Yes, dying star से भी ये बन सकता है। तो दोनों स्टेटमेंट सही है ब्लैक होल के बारे में, ठीक है। और हाँ, ऐसा एक चीज़ याद रखना कि ब्लैक होल के बारे में क्या साइंटिस्ट ने ये मतलब ऐसा मानते हैं, ऐसा सजेस्ट करते हैं कि हर एक गैलेक्सी के मतलब हर एक गैलेक्सी के अंदर सुपर मैसिव ब्लैक होल होते हैं उनके सेंटर पे, ठीक है, मतलब ऐसा साइंटिस्ट मानते हैं। तो आ, हमारी जो मिल्की वे गैलेक्सी है तो इसका मतलब उसके सेंटर पे भी कोई ब्लैक होल मिल, मिलना चाहिए, ठीक है। मिल्की वे जो गैलेक्सी है उस पर भी के सेंटर पे कोई ब्लैक होल मिलना चाहिए, तो हाँ उसके सेंटर पे भी एक ब्लैक होल है जिसका नाम है सेगिटेरियस, सेगिटेरियस, ठीक है, उसका नाम क्या है, सेगिटेरियस, ठीक है, ये है उसका नाम सेगिटेरियस, ठीक है, सेगिटेरियस है उसका नाम, किसका, ब्लैक होल का नाम, ठीक है। इसका मा, इसका जो मास है वो फोर मिलियन सन्स के इक्वल है, ठीक है, और बहुत सारे स्टार्स हैं इसमें। तो बस यही है कि हमारी गैलेक्सी पे भी एक ब्लैक होल है जिसका नाम है Sagittarius, very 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 important. आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू पे, which of the following statement about photo cell are correct. Photo cell के बारे में कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? First, a photo cell is a technical application, technological application of photo electric effect. Yes, photo cell में क्या कौन सा इफेक्ट होता है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होता है। सेकंड है, it is a device whose electrical properties are affected by light. ये एक ऐसा डिवाइस है जिसकी इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी लाइट पे डिपेंड करती है, बिल्कुल। थर्ड है, photochemical cells are used in burglar alarms. Burglar alarms में यूज होते हैं। और जो ऑटोमेटिक डोर्स होते हैं ना, ऑटोमेटिक डोर्स आपने देखे होंगे, ठीक है, ऑटोमेटिक डोर्स में भी ये यूज़ होती है, कौन सा, फोटो फोटो सेल का फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, ठीक है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट, ठीक है। इसका एप्लीकेशन आ सकता है कि ऑटोमेटिक डोर में क्या यूज़ होता है। तो तीनों ही स्टेटमेंट सही है, आंसर आ जाता है इसका डी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री पे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री है ऑप्टिकल फाइबर के बारे में। अभी ऑप्टिकल फाइबर हम बिछाने भी जा रहे हैं, ठीक है, ऑप्टिकल फाइबर अंडमान निकोबार तक की जो स्कीम है। फर्स्ट है, a layer called cladding which has refractive index more than that of core surrounds the core of optical fibre. ये स्टेटमेंट बिल्कुल रॉन्ग है, क्योंकि जो क्लैडिंग का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है ना वो कोर से लो होता है। क्या होता है, वो कोर से लो होता है उसका वो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। सेकंड है, light is propagated in an optical fibre by refraction and internal reflection. Yes, दोनों से ही वो होती है, तो इसका आंसर हो गया बी। सिक्सटी थ्री का क्या आंसर हो गया बी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर पे। Which of the following statements related to Einstein theory of relativity are correct. Einstein theory की रिलेटिविटी के बारे में कौन सी चीज़ें सही हैं? First, light is affected by gravity. ये क्वेश्चन पहले भी हो चुका है, अभी थोड़ी देर पहले, मतलब थोड़ी देर नहीं, पहले वाले लेक्चर में ये क्वेश्चन हो चुका है, ठीक है, दोबारा ये रिपीट हो गया है। तो आइंस्टीन थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के अकॉर्डिंग बतानी हमें, नॉर्मल नहीं बतानी। तो आइंस्टीन थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में बताया था कि यस लाइट ग्रेविटी से अफेक्ट होती है, लेकिन उसमें यूनिवर्स के एक्सपेंड करने का कोई मेंशन नहीं था, और जो मैटर है वो रैप करके रखता है अपने स्पेस एंड टाइम को, ये भी सही था। तो फर्स्ट एंड थर्ड सही है, सेकंड रॉन्ग है, ठीक है। तो अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव पे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव क्या है, the earth magnetic field has reverse every thousand years, ये भी अभी आया था, और यहाँ पे नहीं ऑक्सीजन नहीं थी, कार्बन डाइऑक्साइड थी, तो ये सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग होगी। थर्ड ये भी स्टेटमेंट सही थी, अभी थोड़ी देर दो मिनट पहले ही क्वेश्चन किया है, तो इसका आंसर क्या हो गया, first and third are correct, answer हो गया सी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स पे। With reference to fuel cell in which hydrogen rich fuel and oxygen are used to generate electricity, consider the following statement. Fuel cell के बारे में हमें बताना है। सबसे पहले है, if pure hydrogen is used as a fuel, the fuel cell emit heat and water as a by product. ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। फ्यूल सेल में अगर आप प्योर हाइड्रोजन का यूज़ करते हो तो उसमें जो ऑक्सीजन एज ए ऑक्सीडाइजर की तरह यूज़ होती है, तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलकर क्या बना देते हैं, वाटर, और वाटर क्या बनाते हैं, बाई प्रोडक्ट बनता है। सेकंड है, fuel cell can be used for powering Buildings and not for small devices. Very very मतलब अपोजिट स्टेटमेंट है। जो फ्यूल सेल है मेनली वो स्मॉल डिवाइसेस में यूज़ होती हैं, बड़े डिवाइसेस में वो यूज़ नहीं होती। तो सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाती है। सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग होते ही हमारी फिफ्टी फिफ्टी के चांस हो जाते हैं। थर्ड है fuel cell produce electricity in the form of alternating current. ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग है क्योंकि जो फ्यूल सेल है वो एसी में नहीं, वो किसकी फॉर्म में, डीसी की फॉर्म में, डायरेक्ट करंट की फॉर्म में इलेक्ट्रिसिटी क्रिएट करती है। तो थर्ड स्टेटमेंट भी रॉन्ग हो गया। तो इसका आंसर क्या हो गया हमारा ए। ठीक है, तो ये देखो कैसे कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं, आपको बस इसमें ये देखना है कि क्योंकि क्वेश्चन रिपीट बहुत कम बार होते हैं। ठीक है, तो अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन पे। आ, क्या है, सोलर पावर प्रोडक्शन के बारे में हमें कुछ कुछ चीज़ें दे रखी हैं, उनके बारे में हमें बताना है क्या क्या है। ठीक है, सबसे पहले है photovoltaic is a technology that generates electricity by direct conversion of light into electricity. Photovoltaic एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसमें क्या होता है, लाइट जो है डायरेक्ट किस में कन्वर्ट हो जाती है, इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट हो जाती है। ठीक है, और सेकंड बोल रखा है कि सोलर थर्मल एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जहाँ पे सन की जो रेज हैं वो पहले हीट प्रोड्यूस करती हैं। ठीक है, फिर उससे अगर बिजली बनानी है तो वो बाद में बनाई जाती है। ये स्टेटमेंट दोनों ही बिल्कुल बिल्कुल सही है। फोटोवोल्टाइक सेल में डायरेक्ट एनर्जी बन जाती है, डायरेक्ट बन जाती है, और जो सोलर थर्मल है उसमें क्या होता है, सन रेज मेनली पहले हीट करती है, इसीलिए मेनली पानी को गर्म करने के लिए बड़े बड़ी जगह पे क्या हो जाता है, सोलर थर्मल सिस्टम को लगाया जाता है। ठीक है, सेकंड है photovoltaic generates AC while solar thermal generates DC. याद रखना दोनों ही क्या प्रोड्यूस करती हैं, डीसी। तो ये भी अल्टरनेटिंग करंट नहीं करती, ये भी डीसी करती है। तो सेकंड स्टेटमेंट हो गई रॉन्ग। सेकंड रॉन्ग होते ही हमारा आंसर आ जाता है ए, क्योंकि ए तो हमारा करेक्ट है ही। थर्ड है India has manufacturing base for solar thermal technology but not for photovoltaic. ये भी नहीं है, इंडिया में दोनों के लिए ही बेस है, अगर मतलब बनेंगी तो दोनों ही बन सकती हैं। ठीक है, दोनों के लिए ही है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन, इसका आंसर हो गया हमारा ए। और आप एक और चीज़ याद रख सकते हो कि जो मेनली जो फोटोवोल्टाइक सेल है उसमें जो मेनली यूज़ होते हैं वो सेमीकंडक्टर ही होते हैं। ठीक है ना, मेनली इन सेमीकंडक्टर में फोटो मतलब फोटोवोल्टाइक सेल में मेनली क्या होते हैं, सेमीकंडक्टर्स के बने होते हैं। किसके होते हैं, सेमीकंडक्टर्स के बने होते हैं। Very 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 important statement. आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट पे कि रेनबो में कौन सा, मतलब जब रेनबो बनता है तो कौन सा फिनोमिना होता है। तो आपने तो ये शायद टेंथ क्लास में भी पढ़ा होगा कि डिस्पर्जन, रिफ्लेक्शन, इंटरनल रिफ्लेक्शन तीनों ही फिनोमिना होते हैं जब रेनबो बनता है। ठीक है, very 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 important question. आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन पे, ball bearing are used in bicycle. Bicycle and car में बॉल बियरिंग यूज की जाती हैं। ठीक है, तो वो किसके लिए होते हैं, तो आ, सबसे पहले actual area of contact between wheel and axle is increase, इसके लिए भी नहीं होती। Effective area of contact between wheel and axle is increase, ये भी नहीं होती। Effective area of contact between wheel and axle is reduce, ऐसा नहीं होता। मेन चीज़ें क्या होती हैं, वो सर्कुलर कलर की होती हैं और वहाँ पे मतलब जो बॉल बियरिंग होती है क्या होती है, सर्कुलर कलर की होती है और उनका जो फ्रिक्शन होता है वो काफ़ी कम होता है। मतलब वहाँ पे जो फ्रिक्शन लगेगा वो लगेगा रोलिंग फ्रिक्शन, और जो रोलिंग फ्रिक्शन होता है वो तो स्टैटिक फ्रिक्शन और जो हमारा डायनामिक फ्रिक्शन है दोनों से ही कम होता है। ठीक है, तो वहाँ पे जो फ्रिक्शन लगता है वो ये वाला लगता है, वो गोल वाली होती है। तो इनमें से तो कोई भी स्टेटमेंट सही नहीं है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी पे। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी हमें क्या बोलता है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी हमें बोलता है कि ऑप्टिकल इल्यूजन किस किस में होता है, ऑप्टिकल इल्यूजन किस किस में होता है, ठीक है। तो, अ, सबसे पहले है the size of sun at dusk, colour of sun at down, moon being visible at dawn, twinkling of stars in the sky, pole star being with. देखो आप एक चीज़ बताओ, आप एक चीज़ बताओ कि, अ, जब आपको पोल स्टार दिखता है तो क्या वो, वो, वो है, मतलब कोई आपका ऑप्टिकल इल्यूजन है? नहीं, पोल स्टार दिखेगा तो आपको रियल है कि उसी डायरेक्शन में है, नॉर्थ में ही है हमारा पोल स्टार, ठीक है। तो ये कोई इल्यूजन नहीं है। तो अगर फिफ्थ इल्यूजन नहीं है आप फिफ्टी फिफ्टी पे आ जाते हो, ठीक है। इसका मतलब फर्स्ट एंड सेकंड तो सही है, मतलब वो ऑप्टिकल इल्यूजन है, मतलब सन जब, अ, सुबह दिखता है और जब सन जब शाम को दिखता है, ठीक है। थर्ड है moon being visible at dawn and fourth है ट्विंक। देखो ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स के बारे में आपने टेंथ क्लास में भी पढ़ा होगा, जब स्टार्स ट्विंकल करते हैं तो क्या होता है, वो बहुत दूर होते हैं, ठीक है, वो दिखते हमें बिल्कुल पास में, लेकिन वो क्या होते हैं, बहुत दूर होते हैं, तो वो हमारा एक ऑप्टिकल इल्यूजन होता है। तो यस, जो स्टार्स का जो है वो ऑप्टिकल इल्यूजन होता है, ठीक है। तो स्टार्स, ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स क्या है, ऑप्टिकल इल्यूजन में आते हैं, लेकिन मून जो होता है वो ऑप्टिकल इल्यूजन में नहीं आता, तो इसका आंसर हो गया सी। क्या हो गया, सी। सेवेंटी का आंसर हो गया सी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन पे। हमें बता रख-, बताना है the known forces of nature can be divided into four classes. Forces mainly चार में डिवाइडेड है total, gravity, electromagnetism, weak nuclear force and strong nuclear force. तो हमें बताना है कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है, गलत स्टेटमेंट बतानी है। सबसे पहला है the gravity strongest of four, नहीं वीकेस्ट ऑफ फोर, ग्रेविटी बहुत ही वीक है, तो पहली स्टेटमेंट रॉन्ग होगी, ठीक है, तो यही होगी, इसका मतलब और सारी स्टेटमेंट सही है। देखो electromagnetism act only on particle with an electric charge, ये स्टेटमेंट भी सही है इसका मतलब। सेकंड है weak nuclear force causes radioactivity, ये भी सही है। Strong nuclear force hold protons and neutrons inside the nuclear of atom, ये तीनों स्टेटमेंट सही है, केवल ग्रेविटी जो है वो स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स है, ये स्टेटमेंट गलत है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू पे। हमें बताना है team of scientist at Brookhaven National Laboratory including from India created heaviest antimatter, heaviest antimatter को क्रिएट किया है, तो इसके इम्प्लीकेशन क्या है, अगर एंटीमैटर अगर प्रोड्यूस हो जाता है तो उसके इम्प्लीकेशंस क्या होते हैं, ठीक है। फर्स्ट है it will make mineral prospecting and oil exploration easier and cheaper. Antimatter मतलब बनना मैट, मैटर का अपोजिट होता है, जो मैटर का चार्ज होता है उसके अपोजिट चार्ज का जो होता है उसको बोलते हैं एंटी मैटर। सबसे हैवीएस्ट उसमें एंटी हीलियम न्यूक्लियस ही है, तो ये कोई नहीं है कि वो मतलब ईजियर बना देगा, नहीं, ये क्या होता है थोड़ा सा महँगा होता है, एक्सपेंसिव होता है। सेकंड है it help probe the possibility of existence of stars and galaxy made of antimatter. Yes, जो गैलेक्सी और स्टार एंटी मैटर के बने होते हैं उनकी, उनको सर्च करने में हेल्प करेगा। थर्ड है it helps to understand the evolution of universe. Yes, universe के इवोल्यूशन को अंडरस्टैंड भी ये करने में हेल्प करेगा। तो सेकंड एंड थर्ड स्टेटमेंट सही है, ये स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है, ठीक है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री पे। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री क्या बोलता है, which of the following are cited by scientist as evidence for continued expansion of universe. Continued expansion of universe के लिए साइंटिस्ट ने कौन से एविडेंस दिए हैं कि आ, क्या क्या चीज़ें बताती हैं कि जो हमारा यूनिवर्स है वो एक्सपेंड करता जा रहा है। तो detection of microwave in space, yes, ये भी बताता है, ठीक है, हम्म, ये भी बताता है। और सेकंड है observation of red shift phenomena in space, ये भी बताता है। एस्टेरॉयड स्पेस में मूव कर रहे हैं, ये कैसे बताएंगे? देखो एस्टेरॉयड स्पेस में मूव कर रहे हैं, ये, ये थोड़ी ना बता रहा है कि मतलब हमारा एक्स, जो यूनिवर्स है वो एक्सपेंड कर रहा है, ऐसा नहीं है, वो नहीं बता रहा। तो थर्ड तो नहीं बता रहा, नन ऑफ the अबो है नहीं, सेकंड भी और फर्स्ट भी है, तो आंसर क्या आ गया ए।
आंसर क्या आ गया? ए, ठीक है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 74 पे। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। अगर कैपिलरी एक्शन नहीं होता तो क्या होता? सबसे पहले है it would, um, it would be difficult to use a kerosene lamp. तो केरोसिन लैंप को यूज़ करना मुश्किल हो जाता है, यस, क्योंकि केरोसिन लैंप में क्या होता है, अ, वो यूज़ होती है, क्या यूज़ होती है, कैपिलरी एक्शन यूज़ होता है, ठीक है। सेकंड है one would not be able to use a straw to consume a soft drink. अगर हम स्ट्रॉ में से जो सॉफ्ट ड्रिंक पीते हैं तो वो तो हम अपनी फोर्स लगाते हैं ना, तो उसमें वो थोड़ी ना हुआ कि वो खुद ही कैपिलरी एक्शन हो रहा है, नहीं, वो तो हम फोर्स लगाते हैं, तो वो कैपिलरी एक्शन नहीं है। सेकंड जो वाला है वो कैपिलरी एक्शन नहीं है, तो डायरेक्ट आंसर आ गया। अगर हमें एक भी पता है ना तो हमारा आंसर आ गया। थर्ड है the blotting paper would appear, would sorry क्या बोल रखा है, blotting paper would appear, paper would fail to function, पता नहीं क्या बोल रखा है, लेकिन ये सही है, ब्लोटिंग पेपर जो है वो भी नहीं, वो पानी को सोख पाएगा। फोर्थ है big trees that we see around would not have grown on earth, क्योंकि जो वहाँ पे पानी जो ऊपर चढ़ता है प्लांट्स में वो भी कैपिलरी एक्शन के कारण ही चढ़ता है। तो ये सारी स्टेटमेंट सही है, सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 75 पे। हमें बोल रखा है सी एफ एल और एल ई डी के बारे में बताना है, ठीक है, एल ई डी के बारे में। फर्स्ट है, अ, फर्स्ट है to produce light C F L uses mercury vapour and phosphorus. ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि सी एफ एल क्या यूज़ करता है, मरकरी वेपर का यूज़ करता है और फॉस्फोरस का यूज़ करता है। सी एफ एल का फुल फॉर्म क्या है, compact fluorescence light, compact fluorescence light, compact fluorescence light, ठीक है, ये, अ, इसको बोलते हैं। और मेनली ये वाटर वेपर और मरकरी वेपर और फॉस्फोरस को यूज़, फॉस्फोर को यूज़ करता है। और एलईडी लाइट में क्या होता है, एक सेमीकंडक्टर का बना होता है। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, ठीक है, बिल्कुल सही है फर्स्ट स्टेटमेंट। सेकंड है the average life span of C F L is much longer than that of LED. नहीं, एलईडी का टाइम, लाइफ टाइम ज़्यादा होता है। थर्ड है the C F L is less energy efficient as compare to LED. Yes, C F L जो है वो एनर्जी एफिशिएंट कम है किससे, हम्म, किससे, एलईडी से, हाँ एलईडी से, ठीक है। तो थर्ड स्टेटमेंट सही होगी, तो सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है, फर्स्ट एंड थर्ड स्टेटमेंट सही है, तो इसका आंसर क्या आ गया, सी, ठीक है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 76 पे। हमें बता रखा है कि एक नई वो आया है, एक नया ऑप्टिकल डिस्क आई है जिसको बोलते हैं ब्लू रे, ठीक है, बी डी जिसको बोलते हैं, ब्लू रे डिस्क, ठीक है, अ, वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो रही है। तो हमें ट्रेडिशनल डीवीडी की फॉर्म में बताना है कि मतलब रिस-, उसके रिस्पेक्ट में बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट सही है गलत है। फर्स्ट है DVD support standard definition video while BD supports high definition video. ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि, अ, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि जो डीवीडी है वो केवल एच डी वीडियो को वो करती है, सपोर्ट करती है, और जो बीडी है ब्लू रे वाली, ब्लू रे डिस्क जो है वो हाई डेफिनेशन वीडियो को वो करती है। सेकंड है compare to DVD the BD format has several times more storage capacity. ये भी सही है, वहाँ पे स्टोरेज भी ज़्यादा है। थर्ड है thickness of BD is 2.4 M M while that of DVD is 1.2 M M. तो जो थिकनेस होती है ना, देखो जो बीडी की थिकनेस होती है वो होती है 1.1 एम एम, कितनी होती है 1.1 एम एम, और जो डीवीडी की थिकनेस होती है वो होती है 0.6 एम एम। तो दोनों ही गलत दे रखे हैं, तो फोर्थ तो ग-, थर्ड तो गलत दे रखा है, फर्स्ट एंड सेकंड सही है। तो आंसर क्या आ गया बी, आंसर क्या आ गया बी। ब्लू रे डिस्क जो होती है ना, अभी बताया कि कब इसकी स्टोरेज भी ज़्यादा होती है और थिकनेस भी थोड़ी ज़्यादा होती है। और याद रखना ये जो बीडी होती है ये सिंगल, अगर इसकी डिस्क है ना सिंगल लेयर में ये ट्वेंटी फाइव जी बी स्टोर करती है, और जो ये डीवीडी होती है ये कितना स्टोर करती है सिंगल लेयर में, ये करती है four point seven G B only store, ठीक है। तो डेटा ज़्यादा स्टोर करती है, ठीक है। अगर डेटा ट्रांसफ़र की बात करें तो डेटा ट्रांसफ़र जो हमारी ये जो ब्लू डिस्क होती है वो डेटा ट्रांसफ़र करती है six thirty six M B per second, ठीक है, इतना कर देती है, जबकि जो डीवीडी होती है वो केवल इलेवन एम बी पर सेकेंड कर पाती है, ठीक है। डेटा ट्रांसफ़र भी इसका जल्दी होता है, ठीक है। तो ये हो गई हमारी सारी स्टेटमेंट। एक और चीज़ याद रखना, बी डी में मतलब ब्लू रेड ब्लू डिस्क में कुछ कुछ वीडियो कोड अवेलेबल होते हैं, वो वीडियो कोड बी डी में ही होते हैं, डीवीडी में नहीं होते। तो आ जाए स्टेटमेंट तो देख लें, M P E G two, M P E G four और S M P T E V C one, ठीक है। ये सारे किस में यूज़ होते हैं, ब्लू रे डिस्क में यूज़ होते हैं। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन पे, Microbial fuel cell are considered as a source of sustainable energy, why? जो माइक्रोबियल फ्यूल सेल है उनको सस्टेनेबल सोर्स ऑफ एनर्जी क्यों कहा जाता है? First, they use living organism as catalyst to generate electricity from certain substrate, yes, ये कहा है लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है एनर्जी क्रिएट करने के काम आते हैं। सेकंड है they use a variety of inorganic material as substrate, yes, ये भी यूज़ करते हैं। थर्ड है they can be installed in waste water treatment plant to clean water and produce electricity, ये भी सही है। तो तीनों ही स्टेटमेंट इसके बारे में हमारी करेक्ट है माइक्रोबियल फ्यूल सेल के बारे में, ठीक है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट पे। क्वेश्चन नंबर हमारा सेवेंटी एट क्या बोल रहा है? क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट बोल रहा है कि हमें ब्लूटूथ और वाईफाई के बीच में हमें डिफरेंस बताना है। ब्लूटूथ और वाईफाई, सबसे पहला है कि Bluetooth uses two point four gigahertz radio frequency band, जबकि जो वाईफाई है वो टू पॉइंट फोर भी यूज़ कर सकता है और फाइव गीगा हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी बैंड भी यूज़ कर सकता है। बिल्कुल सही, ये फर्स्ट स्टेटमेंट जो है हमारी बिल्कुल सही है, यही स्टेटमेंट है हमारी जो इसमें सही है इस क्वेश्चन में, ठीक है। अगर ब्लूटूथ और वाईफाई के बीच में अगर मैं आपको बताऊँ कि जो ब्लूटूथ है वो लो बैंडविड्थ अभी बताई, और जो वायरलेस है मतलब जो वाईफाई है वो ज़्यादा बैंडविड्थ यूज़ करता है, ठीक है। और याद रखना जो ब्लूटूथ है उसकी रेंज है, उसकी जो रेंज है वो हमारी टेन मीटर है, टेन मीटर के अप्रोक्स है, और जो हमारी जो वाईफाई है उसकी जो रेंज है वो कितनी है, वाईफाई की रेंज कितनी है, हंड्रेड मीटर के आसपास है, ठीक है। ब्लूटूथ क्या है, लिमिटेड यूजर्स को सपोर्ट करती है, लिमिटेड यूजर्स को सपोर्ट करती है, जबकि जो ये वाईफाई है ये मतलब मल्टीपल यूजर्स को सपोर्ट कर सकता है, मल्टीपल यूजर्स को भी सपोर्ट कर सकता है। और जो ब्लूटूथ है ये कम पावर यूज़ करती है, मतलब कंज्यूम लेस पावर, ये लेस पावर कंज्यूम करती है ब्लूटूथ, जबकि जो वाईफाई है वो कंज्यूम मोर पावर, ये कंज्यूम क्या करता है, मोर पावर को यूज़ ये कंज्यूम करता है, ठीक है। उसके बाद ब्लूटूथ को चलाने के लिए तो आपको अडेप्टर चाहिए, लेकिन वाईफाई को चलाने के लिए तो कुछ नहीं चाहिए, सब कुछ वायरलेस होता है, तो ठीक है। तो वाईफाई और इसके बीच में ये स्टेटमेंट हमारी है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन पे। हमें बताना है कि what is the principle by which a cooling system और radiator in a motor car works. Car में हमारा जो कूलिंग सिस्टम होता है वो किस सिस्टम पे बेस होता है। देखो कार में हम क्या चलाते हैं, एसी चलाते हैं, ठीक है। एसी किस उस पे बेस है, तो याद रखना वो किस पे बेस है, कन्वेक्शन पे बेस है। Very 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 important statement. Normal life में जितनी हम चीज़ें यूज़ करते हैं उस पर क्वेश्चन ज़्यादा आए हुए हैं, ठीक है। अब 80 है, indiscriminate dispose, disposal of used fluorescent electric lamp cause mercury pollution in the environment. तो why is mercury use in manufacture of this lamp? तो हम मरकरी क्यों यूज़ करते हैं जबकि वो पोल्यूशन करता है हमारे इन्वायरमेंट में। तो, अ, a mercury coating on inside of lamp makes light bright white नहीं। When lamp is switched on the mercury in the lamp causes the emission of UV radiation. ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है और तभी हमारी जो लाइट है वो जल पाती है, जो क्योंकि जो मरकरी वेपर है वो क्या कर देती है, हमारी यूवी रेज को, अ, एमिट करवाती हैं, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट सही है, सेकंड स्टेटमेंट इसका सही हो गया, हम इसीलिए मरकरी को यूज़ करते हैं। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 81 पे। Recently LASIK, laser assisted in situ keratomileusis, बिल्कुल इसको याद कर लेना पूरी फुल फॉर्म को, ठीक है, ये भी आ सकती है। Procedure is being made popular for vision correction, ये विजन करेक्शन के लिए करवाते हैं लोग। तो कौन सी स्टेटमेंट इसके बारे में सही नहीं है? सबसे पहले है कौन सी स्टेटमेंट इसके बारे में सही नहीं है। तो देखो LASIK procedure is use to correct refractive error of eyes, yes, ये आई के रिफ्रैक्टिव एरर को ठीक करने के काम आता है। सेकंड है ये परमानेंटली चेंज कर देता है कॉर्निया की शेप को, यस, पूरा मतलब, उम, उससे चेंज करता है, पूरे उसमें जलाया जाता है इलेक्ट्रिक मतलब बिजली के उससे। सी है it reduces a person dependence on glass and contact lens, yes, ये लगाने की जरूरत नहीं पड़ती है। फोर्थ क्या है, it is a procedure that can be done on person of any age, नहीं 18 साल से नीचे ये नहीं होता है, 18 साल से नीचे ये नहीं होता, किसी भी एज में आप इसको नहीं करवा सकते हो। तो आंसर हो गया इसका डी, इसका आंसर क्या हो गया हमारा डी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 82 पे। 82 क्या बोल रहा है, which of the following can operate with 2.4 और 2.5 गीगाहर्ट्ज़ के बीच में कौन सी यूज़ हो सकती हैं। अभी बताया ब्लूटूथ यूज़ हो सकती है, वाईफाई यूज़ हो सकती है, 1 और 4 दोनों हैं, 1 और 4 दोनों ये इसमें भी हैं और इसमें भी हैं। और याद रखना कॉर्डलेस फ़ोन और माइक्रोवेव ओवन ये दोनों भी इस रेंज में काम कर सकती हैं। तो ये सारी जितने भी हैं ये सारे इसमें इस रेंज में काम कर सकते हैं, 2.4 एंड 2.5 गीगाहर्ट्ज़ की रेंज में। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 83 पे। 83 क्या है, हमें पूछा है कि, अ, which of in the context of recent advances in human reproductive technology pro nuclear transfer किस पे बेस है, प्रो न्यूक्लियर ट्रांसफर किस पे बेस है। तो देखो प्रो न्यूक्लियर ट्रांसफर में क्या होता है कि देखो कोई भी हमें जेनेटिक डिजीज़ होती है ना, मेनली वो, अ, जेनेटिक डिजीज़ का मेन कोज, कोज होता है माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए, माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए। और जो माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए है अगर वही पैथोजेनिक हो जाए तो क्या हो जाएगी हमारी, हमें वो जेनेटिक डिजीज़ हो जाएगी। अगर हम उस माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए में ही मतलब, अ, माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए को ही हम वो कर दें, मतलब उसी को उसी के न्यूक्लियस में ट्रांसफ़र कर दें तो वो सही हो जाएगा, पैथोजेनिक हट जाएगा, तो क्या होगा, वो न्यूक्लियस सही हो जाएगा। और जो ये माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए है ये ट्रांसमिट किया जाता है मैटरनली, मतलब माँ में ट्रांसफ़र किया जाता है, क्योंकि, अ, ये प्रपोज किया गया है कि ये, ये मतलब ऐसा करेंगे तो क्या होगा, हमारे जो, अ, माइटोकॉन्ड्रियल जितनी भी डिजीज़ हैं वो सही हो जाएंगी। ये ट्रांसफ़र करने से, प्रो न्यूक्लियर ट्रांसफ़र करने से जितनी भी हमारी माइटोकॉन्ड्रियल डिजीज़ हैं वो सही हो जाएंगी। ठीक है, आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 84 पे। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में बताना है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस किस किस में यूज हो सकती है, तो हर चीज़ में यूज हो सकती है, कैन भी तो कुछ भी हो सकता है। ठीक है, bring down electricity consumption, yes इसमें हो सकती है। क्रिएट मीनिंगफुल शॉर्ट स्टोरीज ये भी कर सकता है, डिजीज डायग्नोसिस भी कर सकता है, टेक्स्ट टू स्पीच भी कर सकता है और वायरलेस ट्रांसमिशन भी कर सकता है। तो हर काम कर सकता है हमारा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 85 पे। विजिबल लाइट कम्युनिकेशन के बारे में बताना है। विजिबल लाइट कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के बारे में हमें बताना है। सबसे पहले है जो ये यूज़ करती है 375 से 780 नैनोमीटर का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम, बिल्कुल ये स्टेटमेंट सही है। सेकंड है, अ, this is known as long range optical wireless communication. देखो इसको ये स्टेटमेंट रॉन्ग है, इसको लॉन्ग रेंज नहीं, इसको क्या बोला जाता है, शॉर्ट रेंज, अ, ऑप्टिकल वायरलेस वो बोला जाता है। तो सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग होगी। अगर हमारी सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग होगी तो हमारा डायरेक्ट आंसर आ गया सी। ठीक है, कि ये लॉन्ग रेंज नहीं होता, ये शॉर्ट रेंज होता है। थर्ड है VLC can transmit large amount of data faster than Bluetooth, yes ये ब्लूटूथ से फास्टर डेटा ट्रांसफर करती है। फोर्थ है VLC has no AM interference, yes ये भी सही है। तो और सारे सही हैं, सेकंड रॉन्ग है। हम्म। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 86 पे। 86 क्या बोलता है, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के बारे में हमें स्टेटमेंट बतानी है। फर्स्ट है it is a public ledger that everyone can inspect but which no single user control, ये सही है। सेकंड है the structure and design of blockchain is such that all data in it are about crypto currency only. क्या ब्लॉकचेन में केवल और केवल ट्रि-, अ, क्रिप्टो करेंसी के बारे में डेटा है? नहीं, ऐसा नहीं है। तो ऐसा नहीं है तो दो स्टेटमेंट कट गई। थर्ड है applicants that depend on the basic, um, features of blockchain can be developed without anybody's, without anybody's per-, without anybody's permission. Application that depend on basic feature of blockchain can be developed without anybody's permission. Yes, अगर बेसिक फीचर को चेंज करना है तो बिना किसी बॉडी के उसके हो जाएगा। तो आंसर आ गया 1 एंड 3। आंसर आ गया 1 एंड 3। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 87 पे। कार्बन नैनो ट्यूब्स के बारे में पूछा है कि ये कहाँ कहाँ यूज़ हो सकती हैं। तो ये ड्रग्स को ले जाने में भी यूज़ हो सकती हैं, ये, अ, आर्टिफिशियल ब्लड कैपिलरीज में भी यूज़ हो सकती हैं, ये बायो, बायोकेमिकल सेंसर में भी यूज़ हो सकती हैं और ये बायोकेमिकल्स की तरह भी यूज़ हो सकती हैं। तो हर एक जगह कार्बन नैनो ट्यूब्स यूज़ हो सकती हैं। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 88 पे। क्वेश्चन नंबर 88 हमारा क्या बोल रहा है कि ड्रोन टेक्नोलॉजी का यूज़ आप कहाँ कहाँ कर सकते हो, ड्रोन्स का यूज़ आप कहाँ कहाँ कर सकते हो। क्या पेस्टिसाइड को, अ, स्प्रे करने में? बिल्कुल। क्या क्रेटर को देखने में एक्टिव वोल्केनो का? बिल्कुल। और क्या जो भी हमारी वेल्स हैं उनका जो डीएनए की एनालिसिस करने में, वहाँ के सैंपल निकालने में? बिल्कुल। तो हर जगह आप इसको यूज़ कर सकते हो ड्रोन टेक्नोलॉजी को। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 89 पे। एक एक्सपेरिमेंट है जिसमें कि एक ट्रियो स्पेसक्राफ्ट फ्लाई किए जाएंगे इक्विलेटरल ट्रायंगल की फॉर्म में, एक यहाँ एक यहाँ एक यहाँ, ठीक है, और जिसकी एक साइड्स होंगी 1 मिलियन किलोमीटर की, ठीक है, ये 1 मिलियन किलोमीटर की होगी with laser shining between the craft, और इनके बीच में क्या शाइन करेगा, लेजर, एक दूसरे के बीच में लेजर शाइन करेगा और ट्रियो बनाएंगे ये। तो ये एक्सपेरिमेंट को क्या कहा जाता है, तो इस एक्सपेरिमेंट को कहा गया था लीजा पाथफाइंडर। इसको क्या कहा गया था, लीजा पाथफाइंडर। क्वेश्चन नंबर 90 में आ जाते हैं, हमें बताना है। फर्स्ट है, genetic changes can be introduce in cell that produce egg और sperm of a prospective parent.
जो जेनेटिक चेंजेस हैं वो स्पर्म में या एग में चेंज करने से चेंज किए जा सकते हैं, बिल्कुल। सेकंड है a person genome can be edited before birth at early embryonic study, ये भी सही है। थर्ड है human induced pluripotent stem cells can be injected into embryo of a pig, बिल्कुल प्लूरिपोटेंट जो सेल्स हैं वो पिग के एम्ब्रायो में, एम्ब्रायो में भी हम डाल सकते हैं। तो तीनों स्टेटमेंट सही हैं, इसका आंसर आ गया डी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 91 पे, न्यूमोकोकल कंजुगेट वैक्सीन के बारे में बताना है। Pneumococcal conjugate vaccine, these vaccines are effective against pneumonia as well as meningitis and sepsis. Yes, ये न्यूमोनिया में भी काम आती है और मेनिंजाइटिस और सेप्सिस में भी काम आती है। सेकंड है dependence on antibiotics that are not effective against drug resistant bacteria can be reduced. Yes, अगर ये वैक्सीन लेते हैं तो हमें एंटीबायोटिक्स पे डिपेंड रहने की जरूरत कम पड़ेगी। थर्ड है these vaccine have no side effects and cause no allergic reaction. क्या कोई भी वैक्सीन ऐसी है जिसका साइड इफेक्ट नहीं होता? थोड़े बहुत साइड इफेक्ट सबके होते हैं। तो ये स्टेटमेंट तो हो गई रॉन्ग और फर्स्ट एंड सेकंड स्टेटमेंट है हमारी, फर्स्ट एंड सेकंड स्टेटमेंट है हमारी करेक्ट। ठीक है, आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 92 पे। 92 क्या है? पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर जो टर्म है वो कहाँ यूज होती है? तो वो डिजिटल सिक्योरिटी इंफ्रास्ट्रक्चर में हमारी यूज होती है। क्या? पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर। क्वेश्चन नंबर 93 पे आ जाते हैं। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है regarding the general difference between plant and animal cell? Plant और एनिमल सेल में क्या क्या मतलब मेन डिफरेंसेस हैं, ठीक है, तो देख लेते हैं। Plant cell have cellulase cellulose cell wall while animal cell does not. Yes, ये बिल्कुल सही है। Plant cell do not have plasma membrane unlike animal cells do. देखो प्लाज्मा मेम्ब्रेन दोनों में होती है, ठीक है, सेल वॉल प्लांट सेल में होती है केवल, लेकिन जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो दोनों में होती है। तो ये स्टेटमेंट हो गई रॉन्ग। सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग होती है, हमारा आंसर आ गया सी। थर्ड है mature plant cell have one large vacuole. ये स्टेटमेंट भी सही है कि जो मैच्योर सेल होती हैं उनमें एक प्लांट सेल में एक लार्ज वैक्यूल होता है, जबकि जो एनिमल सेल्स होती हैं उसमें बहुत सारे होते हैं। ये स्टेटमेंट भी सही है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 94 पे। 94 क्या बोलता है? इंडिया में कुछ न्यूक्लियर रिएक्टर IAEA safeguards के अंदर रखे गए हैं। तो ऐसा क्यों है? क्योंकि ऐसा है क्योंकि वहाँ क्योंकि वो जो रिएक्टर हैं वो इंपोर्टेड यूरेनियम का यूज़ करते हैं और उनको फिर इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के हिसाब से ही यूज़ करना पड़ता है, ठीक है, वो इसलिए IAEA के फ्रेमवर्क के अंडर है। वेरी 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 इंपॉर्टेंट। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 95 पे। क्या बोलता है? In India In India, cyber insurance for individuals for which of the following benefit are generally covered in addition to payment for the loss of funds and other benefits. Uh, कौन साइबर इंश्योरेंस के बारे में बताना है कि अगर साइबर इंश्योरेंस इंडिया में होता है तो कौन कौन से बेनिफिट उसके अंडर कवर किए जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहला है the cost of restoration of computer system in case of malware disrupting access to one's computer. बिल्कुल, अगर किसी के कंप्यूटर को मालवेयर ने खराब कर दिया तो हाँ उसका ठीक कराने का कॉस्ट दे सकते हैं गवर्नमेंट। सेकंड है cost of new computer if some miscreant wilfully damages it if proved so. अगर किसी ने विलफुली किया है तो कॉस्ट ऑफ कंप्यूटर क्यों देगी गवर्नमेंट? तो सेकंड में तो नहीं देगी, सेकंड में तो नहीं देगी। पूरा कॉस्ट ऑफ कंप्यूटर आप इतने लाखों का कंप्यूटर ले आओ तो गवर्नमेंट थोड़ी ना दे देगी, ठीक कराने के पैसे दे सकती है। थर्ड है cost of hiring a specialised consultant to minimise the loss in case of cyber extortion. बिल्कुल आपको कंसल्टेंट को हायर करने का कॉस्ट गवर्नमेंट ले सकती है। फोर्थ है cost of defence in court of law if third party files a suit. Yes, ये भी सही है। तो इसका आंसर आ गया हमारा बी।
आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 96 पे, with reference to solar power pump, solar power pump के बारे में बताना है। फर्स्ट है solar power can be used for running surface pump and not for submersible pump. याद रखना सोलर पावर जो है वो सरफेस पंप को भी चला सकती है और सबमर्सिबल पंप दोनों को चला सकती है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट होगी रॉन्ग कि ये दोनों को नहीं चला सकती, दोनों को चला सकती है। सेकंड है solar power can be used for running centrifugal pumps and not the ones with piston. तो याद रखना सोलर पावर जो है वो सेंट्रीफ्यूगल पंप को भी चला सकती है और पिस्टन वालों को भी चला सकती है। ये भी स्टेटमेंट होगी रॉन्ग, तो आंसर आ गया डी, क्योंकि पूछा है कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, करेक्ट तो एक भी नहीं है, ठीक है। तो अभी आपने देखा कि हम जितने भी हमारे साइंस एंड टेक के क्वेश्चंस थे वो सारे कंप्लीट करा चुके हैं, ठीक है। आज तक के जितने भी क्वेश्चन आए हैं 2011 से लेके 2020 तक के, वो हम सारे क्वेश्चन कंप्लीट करा चुके हैं साइंस एंड टेक के। तो अब हम करवाएंगे साइंस एंड टेक की मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की सीरीज़, जिसमें कि हम स्टार्टिंग में अभी केवल 2 लेक्चर्स के साथ आ रहे हैं। बाद में अगर हमारे पास टाइम बचता है तो हम कुछ और लेक्चर्स इसमें अपलोड कर सकते हैं। सो, इसी नोट पे आज का लेक्चर हम खत्म करते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाना, क्योंकि बहुत सारे बच्चे भूल जाते हैं करना, ठीक है। तो इसी नोट पर आज का लेक्चर खत्म करते हैं। So thank you very much, bye bye.